प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।
चौबीस फरवरी शनिवार। पहला पाठ विधि विवरण ग्रंथ अध्याय छब्बीस पद संख्याएँ सोलह से उन्नीस। मूसा ने लोगों से कहा, आज तुम्हारा प्रभु ईश्वर इन नियमों तथा आज्ञाओं का पालन करने का आदेश दे रहा है। तुम इन पर चलते रहोगे और सारे हृदय और सारी आत्मा से इनका पालन करते रहोगे। आज तुम्हें प्रभु से यह आश्वासन मिला कि वह तुम्हारा अपना ईश्वर होगा, बशर्ते तुम उसके मार्ग पर चलो, उसके नियमों, आदेशों तथा आज्ञाओं का पालन करो और उसकी बातों पर ध्यान दो। तुमने प्रभु को यह आश्वासन दिया कि तुम उसकी अपनी प्रजा होगे, कि उसने तुमसे कहा है, बशर्ते तुम उसकी सभी आज्ञाओं का पालन करो। उसने जितने राष्ट्र बनाए उन सबसे अधिक वह तुम्हें सम्मान, ख्याति तथा महिमा प्रदान करेगा और तुम प्रभु की पवित्र प्रजा होगे, जैसा कि उसने तुमसे कहा है। यह प्रभु की वाणी है।
संत मत्ती के अनुसार पवित्र सुसमाचार अध्याय पाँच वाक्य तिरालीस से अड़तालीस तक।
ईसा ने कहा, तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है, अपने पड़ोसी से प्रेम करो और अपने बैरी से बैर। परंतु मैं तुमसे कहता हूँ, अपने शत्रुओं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। इससे तुम अपने स्वर्गिक पिता की संतान बन जाओगे, क्योंकि वह भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्य उगाता तथा धर्मी और अधर्मी दोनों पर पानी बरसाता है। यदि तुम उन्हीं से प्रेम करते हो जो तुमसे प्रेम करते हैं, तो पुरस्कार का दावा कैसे कर सकते हो? क्या नाकेदार भी ऐसा नहीं करते? और यदि तुम अपने भाइयों को ही नमस्कार करते हो तो क्या बड़ा काम करते हो? क्या गैर यहूदी भी ऐसा नहीं करते? इसलिए तुम पूर्ण बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गिक पिता पूर्ण है। ये प्रभु का दिव्य सुसमाचार है। ख्रिस्त प्रभु की जय। मेरे प्रिय भाई और बहनों, आज का पहला पाठ विधि विवरण ग्रंथ के अध्याय 26 से लिया गया था। वहाँ पर हम पढ़ते हैं कि मूसा ने इस्राएली जनता को संबोधित किया और उनसे इस प्रकार कहा, आज तुम्हारा प्रभु ईश्वर इन नियमों तथा आज्ञाओं का पालन करने का आदेश दे रहा है। तुम इन पर चलते रहोगे और सारे हृदय और सारी आत्मा से इनका पालन करते रहोगे। हम पूरी बाइबल को दो भागों में विभाजित कर सकते हैं, पुराना विधान और नया विधान। इस विधान का क्या अर्थ है? एक अटूट रिश्ता, एक पक्का रिश्ता। पवित्र ग्रंथ बाइबल ईश्वर की ओर से मनुष्य के लिए बढ़ाए गए उस हाथ, उस विधान का आह्वान है। ईश्वर चाहता है कि वह मनुष्यों के साथ एक विधान बनाए, एक रिश्ता बनाए, और ये रिश्ता मनुष्य के लिए अति आवश्यक है। ये हमारे लिए है। ईश्वर ने नूह के द्वारा एक विधान बनाया, ईश्वर ने इब्राहिम के द्वारा विधान बनाया, ईश्वर ने मूसा के नेतृत्व में इस्राएलियों के जरिए इस्राएलियों से विधान बनाया। विधान की शर्त क्या है? शर्त यह है, तुम मेरी प्रजा बनी रहो।
तुम मेरी प्रजा बने रहो और मैं तुम्हारा ईश्वर बना रहूँगा। प्रभु कहते हैं कि तुम मेरी प्रजा बने रहो, यानी मेरी अधीनता को स्वीकार करो, मेरे अधीन रहो, तुम्हारे जीवन में मेरा शासन आवे, तुम मेरी आज्ञाओं का पालन करो, मेरे आदेशों का पालन करो, यह तुम्हारे लिए कल्याण की बात है और तुम मेरे मार्ग पर चलो। अगर तुम ऐसा करोगे, आज के पूरे पाठ में आपने सुना, ऐसा करोगे तो प्रभु ईश्वर कहता है कि मैं तुम्हारा अपना ईश्वर रहूँगा, मैं तुम्हारा अपना ईश्वर बना रहूँगा, तुम्हारे लिए प्रबंध करने वाला ईश्वर, तुम्हारी रक्षा करने वाला ईश्वर, तुम्हारा संरक्षण करने वाला ईश्वर बना रहूँगा, लेकिन तुम मेरी आज्ञाओं का पालन करोगे। यशायाह नबी के ग्रंथ के अध्याय 48 वाक्य 18 में प्रभु कहते हैं, यदि तुमने मेरी आज्ञाओं का पालन किया होता तो तुम्हारी सुख शांति नदी की तरह उमड़ती रहती। बारूक के ग्रंथ के अध्याय 3 वाक्य 13 में हम पढ़ते हैं, वचन कहता है, यदि तुम ईश्वर के मार्ग पर चले होते तो तुम सदा के लिए शांति का जीवन जीते। समूचे बाइबल में हम पढ़ते हैं कि ईश्वर उन लोगों को आशीर्वाद प्रदान करता है, उन लोगों का साथ देता है जो ईश्वर के आदेशों का पालन करते हैं, जो मनुष्य के कल्याण के लिए होता है। और मूसा इस्राएली जनता को यही बात आज के पाठ में समझा रहे हैं। मूसा ने कहा, तुम इन पर चलते रहोगे और सारे हृदय और सारी आत्मा से इनका पालन करते रहोगे। आज तुम्हें प्रभु से यह आश्वासन मिला है। क्या आश्वासन है? कि वह तुम्हारा अपना ईश्वर होगा। तुमने प्रभु को यह आश्वासन दिया कि तुम उसकी अपनी प्रजा होगे। मूसा कहते हैं, यदि तुम उसकी आज्ञाओं का पालन करोगे, उसने जितने राष्ट्र बनाए उन सबसे अधिक वह तुम्हें सम्मान, ख्याति तथा महिमा प्रदान करेगा और तुम प्रभु की पवित्र प्रजा होगे, जैसा कि उसने तुमसे कहा है। मेरे प्रिय भाई और बहनों, जब हम ईश्वर की आज्ञाओं का पालन करते हैं, ईश्वर के आदेशों के अनुसार जीवन जीते हैं, ईश्वर के बताए हुए मार्ग पर चलते हैं, ईश्वर हमारे लिए प्रबंध करता है।
हमें सुरक्षा देता है, हमारा संरक्षक बनता है। और आज का सुसमाचार संत मत्ती के सुसमाचार के अध्याय पाँच से लिया गया था। प्रभु यीशु की शिक्षाएँ पुराने विधान की शिक्षाओं और संसार की शिक्षाओं से बिल्कुल भिन्न थी। आज के पाठ में आपने सुना, तुम लोगों ने सुना है कि कहा गया है, अपने पड़ोसी से प्रेम करो और अपने बैरी से बैर, परंतु मैं तुमसे कहता हूँ, अपने शत्रुओं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। प्रभु कहते हैं ये साधारण लोगों की समझ है और तुम्हें भी बताया गया है कि अपने पड़ोसी से प्रेम करो और अपने बैरी से बैर, परंतु मैं तुमसे कहता हूँ अपने शत्रुओं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। कई साल पहले की बात है, मैं बनारस में गंगा के तट पर हमारी एक संस्था में रह रहा था। छोटा सा भवन था। क्रिसमस मनाने के लिए हमने अपने पड़ोसियों को बुलाया था, उनको जलपान कराया था। तीस चालीस लोग आए हुए थे और इसीलिए दीवार पर प्रभु के पवित्र वचनों को मैंने लिख के रखा था। हमारा डाकिया नहीं आ पाया, अगले दिन आया। मैंने उनसे कहा कि बैठिए, तब तक मैं चाय की व्यवस्था करता हूँ। चाय लाते लाते मैंने देखा कि वो भाई चारों ओर जो वचन लिखे हुए थे उसको पढ़ रहे थे और एक जगह पर आकर अटक गए थे। और उस भाई ने मुझसे कहा, देखिए बाकी सब कुछ सही है लेकिन ये सही नहीं है। और वहाँ पर यही वचन लिखा हुआ था, मैं तुमसे कहता हूँ अपने शत्रुओं से प्रेम करो और जो तुम पर अत्याचार करते हैं उनके लिए प्रार्थना करो। मैंने उस भाई से पूछा कि क्यों आपने कहा कि ये सही नहीं है? उस भाई ने कहा क्योंकि ये संभव नहीं है। मैंने उनको बैठाया, उसके बाद उनसे कहा कि भाई आपने कहा कि वो संभव नहीं है, लेकिन जो उसको संभव करता है उसको मसीही कहते हैं या यीशु के शिष्य कहते हैं। एक मसीही वो है, एक यीशु का शिष्य वो है जो अपने शत्रुओं से प्रेम करता है और जो तुम उन पर अत्याचार करते हो उनके लिए प्रार्थना करता है। प्रभु कहते हैं कि अपने शत्रुओं से प्रेम करो।
जो लोग आपको दुख देते हैं उनके लिए आपके हृदय में प्रेम उत्पन्न होगा। आप प्रेम की दृष्टि से उनके बारे में सोचेंगे और उनको देखेंगे। मैं आपसे कहता हूँ, उनका मनोभाव बदल जाएगा। और जो आपको दुख देते हैं, अगर निरंतर उनके लिए प्रार्थना करेंगे जो प्रभु चाहते हैं, आप देखेंगे उनका स्वभाव बदल जाएगा। प्रभु चाहते हैं कि प्रभु ऐसे लोगों के लिए प्रार्थना करें जो दूसरों को दुख देते रहते हैं, और आपकी प्रार्थना के द्वारा उनका मनोभाव और उनका स्वभाव बदल जाए। आगे सुसमाचार में प्रभु कहते हैं, इससे तुम अपने स्वर्गिक पिता की संतान बन जाओगे। यानी तुम्हारे प्रेम और क्षमा और मेल मिलाप के जरिए तुम इस बात को प्रकट करोगे कि तुम ईश्वर की संतान हो। क्यों? क्योंकि वो भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्य उगाता है और धर्मी और अधर्मी दोनों पर पानी बरसाता है। प्रभु ईश्वर किसी के प्रति पक्षपात नहीं करता है, सबको बराबर प्रेम करता है, सब पर सूर्य को उगाता है और सबके लिए वृष्टि भेजता है। आगे प्रभु कहते हैं, यदि तुम उन्हीं से प्रेम करते हो जो तुमसे प्रेम करते हैं, तो पुरस्कार का दावा कैसे कर सकते हो? उन क्या नाकेदार भी ऐसा नहीं करते? अक्सर हम प्रेम जिसे कहते हैं वो इस प्रकार का प्रेम है। जो हमें प्रेम करते हैं हम उनको आसानी से प्रेम कर पाते हैं, लेकिन जो हमें प्रेम नहीं करते हैं, जो हमें प्रेम के लायक नहीं दिखते हैं, उनको जब हम प्रेम करने लगते हैं तो हम स्वर्गिक पिता की तरह बर्ताव करते हैं। आगे प्रभु कहते हैं, यदि तुम उनको ही नमस्कार करते हो जो तुम्हें नमस्कार करते हैं, तो कौन सी बड़ी बात है? ऐसा तो संसार में होता है। प्रभु चाहते हैं कि हम प्रभु ईश्वर की तरह दूसरों के प्रति निष्पक्ष दृष्टि रखें। अंत में प्रभु यीशु एक बहुत सुंदर बात बताते हैं। प्रभु कहते हैं, इसलिए तुम पूर्ण बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गिक पिता पूर्ण है। प्रभु कहते हैं कि तुम पूर्ण बनो जैसे तुम्हारा स्वर्गिक पिता पूर्ण है। ईश्वर की पूर्णता किसमें है? ईश्वर के प्रेम में है, ईश्वर की क्षमा में है। पूरी बाइबल हमें सिखाती है कि ईश्वर प्रेम है।
और इसीलिए ईश्वर की प्रे-, पूर्णता प्रेम में है और ईश्वर की संतान की पूर्णता भी प्रेम में है। यीशु के शिष्य की पूर्णता प्रेम में है। इसलिए प्रभु यीशु कहते हैं यूहन्ना के सुसमाचार के अध्याय तेरह वाक्य पैंतीस में, तुम्हारे प्रेम के द्वारा संसार पहचान लेगा कि तुम मेरे शिष्य हो। यीशु के शिष्य होने का लक्षण प्रेम है, क्षमा है, मेल मिलाप है। आइए हम प्रार्थना करें। प्रभु यीशु, हम तुझे धन्यवाद देते हैं तेरे इन पवित्र वचनों के लिए, आज के सुंदर दिन के लिए धन्यवाद देते हैं, इस चालीसा काल के लिए धन्यवाद देते हैं। और आज हम विशेष रूप से प्रार्थना करते हैं, इस पवित्र काल में हम सबसे प्रेम करना सीखें, विशेष करके जिन लोगों ने हमें दुख दिया है, हमारे जीवन में कई प्रकार की बाधाएँ उत्पन्न किए हैं, उन सबको क्षमा करने के लिए और तेरी तरह उनको क्षमा करने और उनको हृदय से लगाने के लिए मैं कृपा दीजिए। हे प्रभु यीशु, इन वचनों को सुनने वाले मेरे भाई बहनों को आशीर्वाद प्रदान करना। आज का संपूर्ण दिन उनके लिए आशीष का दिन बने, अनुग्रह का दिन बने। हमारी प्रार्थना को ग्रहण कर। आमीन।
प्रभु तेरी वाणी जीवन की रोटी, नैनों की ज्योति अंधेरा मिटाती। वाणी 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 पवित्र है, शाश्वत है, जीवन का मन्ना है।